ओम् श्री पर्मात्मने नमह यथार्थ गीता श्रीमद भगवत गीता अध्याय तीर्मू गीता ना आरम मां दुत्राष्टे प्रश्ण करे हतो के हे संजाई दर्मक्षेत्र तथा युद्धक्षेत्र मां युद्धनी इच्छाथी एक्था थेला मारा ने पांडूना पुत्रोय शू करे परन्तु हजी सुधी एक्षेत्र क्या चे ए बतावामा आगू न थी परन्तु जे महापुरुषे जे एक्षेत्र मां युद्ध बतावी ते पोते एक्षेत्र नो प्रस्थुत अध्याई मां निर्णै आपे शे कि वास्तों मां आग्षेत्र छे क्या श्री भगवान वाच इदं शरीरं कंतेय क्षेत्र मित्य भीधियते एतद्यो वेत्तितं प्राहु क्षेत्रग्य इती तद्विधा कउंते आँ शरीर जेक्षेत्र छे अने एने जे सारीरीते जाने छे तेक्षेत्र न छे तेमा फसायो न थी परन्तु अनो संचालत छे आउने तत्वने जाननारा महापुरुषुए कहूं छे शरीर तो एकच छे एमा धर्मक्षेत्र अने कुरुक्षेत्र एमा बेक्षेत्रों क्या थी हकीकत मा एकच शरीरना अंतराल मा अंताकरणनी बे प्रवृत्तियो पुरातन छे एक तो परमधर्म परमात्मा मा प्रवेश अपावनार पुन्य मही प्रवरुत्ती दैवी प्रवरुत्ती छे अने बीजी आसोरी संपती छे इनुदूशित द्रश्टी कौन थी गठन धरूँ छे ते नश्वर संसार मा विश्वास अपावे छे जेरे आसोरी संपती बदी जाए छे तेरे आ शरीर कुरुक्षेत्र बनी जाए छे अने आज शरीर ना अंतराल मा जेरे डैवी संपती बदी जाए छे तेरे आ शरीर धर्मक्षेत्र कहवाए छे आ चड़ाव उतार एक धारो चालूज रहतो होई छे परन्तु तत्वदर्शी महापुरुष्ण सानिध्यमा ज्यारे कोई अनन्य भक्ती द्वारा आराधनामा प्रवृत्त थाई छे त्यारे बन्ने प्रवृत्तियुमा निरुनायक युद्धना मंडान थाई जाई छे क्रमश दैवी संपतिनी उन्नती अने आसुरी संपतिनु शमन थही जाई छे आसुरी संपतिना सर्वथा शमन पची दर्शन थवानी साथे परमदिधशननी अवस्था आवे छे दर्शन्थवारी साथेज दैवी संपतिनी आवश्यक्ता समात थाई जाई छे तेथी तेपन परमात मामा स्वतह विलेई थाई जाई छे भजनार पुरुष परमात मामा प्रवेश पामे छे अग्यार्मा अर्ध्याय मा अर्जुने जोयू के कवरव पक्ष उप्रांत पांडव पक्षना योध्धापन योगेश्वर्मा विलीन थाई रहा छे आ विलाई बाद पुरुष्णु जे स्वरूप शेश रहे छे एज ख्षेत्रग न छे हवे आगल जोये क्षेत्रग्यं चापिमाम विद्धी सर्वक्षेत्रेशु भारत क्षेत्र क्षेत्र ग्ययोर ग्यानम यत्तज ग्यानम मतमम हे अर्जुन तु बधा क्षेत्रों मां क्षेत्रग्न मनेज जान अर्थात हूँ पढ़ क्षेत्रग्न छूँ जे ओ क्षेत्र ने जाने छे एक क्षेत्रग्न छे आउँ एने साक्षात जाननार महापुरुष कहेशे अने श्विकृष्ण कहेशे के हूँ पण क्षेत्रग्न शूँ अर्थात श्विकृष्ण पण एक योगेश्वरज हता क्षेत्र अने क्षेत्रग्न अर्थात विकार सहीत प्रक्रुती अने पुरूष्णे तत्वती जानवू एज ग्नान छे एवो मारों मच छे इटले के साक्षातकार सहीद एनी जानकारीनू नाम ग्नान छे व्यर्थ कूरी चर्चानू नाम ग्नान नथी तत्क्षेत्रं यक्चयात्रिक्च यद्विकारियत श्चयत सचयो यत्प्रभावश्च तत्समासे नमीशेनू ते ख्षेत्र जेवू छे जे विकारो वालू छे तथा जे कारणे थऊँ छे अने ते ख्षेत्रग्न पन जे छे अने जे प्रभाव वालू छे ए बदूतू मारी पासेती संक्षेप मा सांबळ। अर्थात क्षेत्र विकारों वाड़ूं छे कोई कारणों थी तेवूं थरूं छे जोके क्षेत्रग्न केवल प्रभाव शाली छे आहूँच कऊचो एवू नती रुशियों पन कहे छे रिशि भेर बहुधा गीतं चन्दो भेर विविधै प्रिथक ब्रम्ह सूत्र पदैश्चैव एतु मत भेर विनिश्चितै अक्षेत्र नेक्षेत्रग्ननु ग्नान रुशियों ए अनेक प्रकारे गायों छे तथा विविद प्रकारे वेदों ना मंत्र द्वारा विभाजित करीने पड कहवा मा आव्यों छे वड़ी विशेश रुपे निश्वित करेला युक्ती युक्त ब्रम्ह सुत्रों ना वाक्यों द्वारा पड कहवायों छे अर्थात वेदान्त महर्शी अने ब्रह्मसुत्र तता हुँ बधा एकजवाद कही रहाशी है जे आब बताय कहुँ एज श्रीकृष्ण कहेशे शुँ शरीद क्षेत्र जेक्टू देखाईशे इतलूँच्छे एँ अंगे भगवान कहेशे महाभूतान्यहंकारो बुद्धिरव्यक्तमीवच तिंद्रियानीदशैकंच पंच चेंड्रिय गोचराः अर्जुन पाँच महाभूत एटले के प्रुथ्वी, जल, अग्नी, आकाश, वायो पाँच महाभूत अहुंकार, बुद्धी अने चित चितनु नाम न लई में इने अव्यक्त परा प्रकृती कहवाई छे अर्थात मूल प्रकृती पर प्रकाश नाखो छे, एमा पराग प्रकृती पर सम्मिलिद छे उपर्युक्त आठ अश्टधा मूल प्रकृती छे आउपरांथ दस इंद्रियों जेमके आक, नाक, कान, त्वच्चा, जीब, वाचा, हाथ, पग, उपस्त तथा गुदा तथा, इच्चा, द्वेश, सुखं, दुखं, संघात, श्चेत, नाध्रिति, एतत, क्षेत्रं, समासेन, सविकार, मुदारितं इच्चा, द्वेश, सुख, दुख, अने बधानों समू, स्थू, देहनों आपिंड, चेतना, अने धैरिय, आरिति आक, शेत्र, विकारों सही, संक्षेप मां कहवामां आगूँछे संक्षेप मां अक्षेत्रनु स्वरूप छे, एमा वावेलू बीज, सारा अने खराब बीज संस्कारों न रूप मां उगे छे शरीरज, ख्षेत्र छे, शरीरमां माती, मसालों कई वस्तू छे आ पांच तत्व, दस इंद्रियों, एक मन, वगेर जेवा लक्षनों उपर गणावया छे आ बधानों सामोईक संघात पींड, शरीर छे जा सुधी विकार रह शे, त्या सुधी आ पिंड पन विद्यमान रह शे इतला माटे आ विकारों थी बनेलू छे हवे आक्षेत्रग्णनू स्वरूग जोईए, जे आक्षेत्रमा लिप्त लथी, परन्तु एनाथी निब्रुप्त छे अमानित्वम अदं भित्वम, अहिं साक्षां तिरार्जवम आचार्यो पासनम शवचम, स्थैर्यमात्म विनिग्रह हे अर्जुन, मान अपमाननों अभाव, दंभा चरणनों अभाव, अहिं सा अर्थात, पोताना तथा बीजा कोई ना आत्माने कष्ट ना आपमू, ए अहिं सा छे अहिं सानों अर्थ मात्र एटलो न थी, कि कीडी ने पन ना मारो श्री कृष्णे कहूं, कि पोताना आत्माने अधोगती मा ना पहुँचाडो एने अदोगती मा पहुचाडवो एहिंसा छे अने एनु उत्थान एज शुद्ध अहींसा छे आवा मनुश्य अन्य आत्माओना उत्थान माटे पन उन्मुख रहे छे हाँ एनु आरंब कोईने ठेस लव पहुचाडवाती थाई छे आ एनु एक अंग प्रत्यंग छे तेथी अहींसा क्षमाभाव मन वानीनी सरणता आचारियों पासना अर्थात शद्धा भक्ती सहीद सद्गुरुनी सेवा अने इम्यों पासना पवित्रता अंता करणि स्थीरता मन अने इंद्रियों सहीद शरीर्नों निग्र अने इंद्रियार्थेशु वैराक्यम अनहंकार एवच जन्मम्रित्यों जराव्याधी दुख दोशानु दर्शनम आलोक तथा परलोक ना देखेला साम्डेला तमाम भोगों मा आसक्तीनों अभाव अहंकारनों अभाव जन्म, व्रुत्यों, व्रुध्धावस्ता, रोग अने भोगादी मा दुख दोशनु वारमवार चिंतन असक्तिरन भिश्वंगह पुत्रदार ग्रिहादिशो नित्यंच समचित्तत्वं इष्टा निष्टो पपत्तिशो पुत्र, स्त्री, ठन अने ग्रुहादी मा आसक्तीनों अभाव, प्रिय तथा अप्रियनी प्राप्ति मा चित्तनु सदै सम रहूँ मैचानन्ययोगेन भक्तिरव्यभिचारिनी विविक्तदेशसे वित्वं अरतिर्जन संसदी मारमा अनन्यययोग शिक्रश्न एक योगी हता अर्थात आवा कोई महापुरुश्मा अर्थात योग थी अतिरिक्त कशु याद न राखीने अध्यभी चारेनी भक्ती इष्ट सिवाई कोईनू चिंतन न करवू एकांत स्थान्नु सेवन मनुष्यना सभूमा रैवानी आसत्ती न होगी तथा अध्यात्म अज्यान नित्यत्वं तत्वज्यान आर्थदर्शनं एतज्यान मिति प्रोक्तं अज्यानं यदतो उन्यता आत्माना आधिपत्यना अग्नान मा एक रस्थ थिती अने तत्वज्यान न अर्थवरूप परमात्मानू साक्षात्कार आ बधू ग्नान छे अने एना थी जे विप्रीद होई ए बध्धूज अग्नान छे आवू कहवायूं छे ती परमतत्व परमात्माना साक्षातकार आधे मननारी जानकारेणू नाम ग्नान छे चोथा अध्याय मैं इमणे कहूं के यग्ननी पूर्थि मध्ये शेष रहे शे ए ग्नानामूत्नू पान करनार सनातन भ्रम्म मां प्रवेश मेलवेशे आथी भ्रम्मना साक्षातकारी साथे मननारी जानकारी ज्ञान शे अहीं पन एज कहे शे के तत्व सरुप परमात्माना साक्षातकार्नू नाम ज्ञान शे आना थी विपरित बधूँच अग्ञान शे मान अपमाननों अभाव वगेर उपर्युक्त लक्षणों विनानना पुरक्षे आ प्रश्ण अहीं पूरो थाई चे गेयं यत्तत प्रवक्षामी यज्ज्यात्वाम्रितमश्णुते अनादिमत्परंब्रंध नसत्तनास दुच्चते अरजुन जे जानवा योग्य चे तथा जेने जानी ने मरण धर्मा मनुष्य अम्रुद्तत्व प्राप्त करे चे एहुँ योग्य प्रकारे कहिश जेनो आदी नथी ते परम ब्रम म न तो सत कहवा मावचे न तो असत कहवा मावचे कैंके ज्या सुदी ते अलग छे त्या सुदी ते सत्ध छे जड़े मनुश्यते मा समाही थाई जाए तेरी कौन कोने कहे एकज रही जाईशे, अन्यनू भान होतु नथी, आभी स्थितीमा ब्रह्म न सच्छे न असच्छे, परंतु जे स्वयम सहच्छे, तेज तेच्छे सर्वत पाणि पादम तत, सर्वत ओक्षिशिरो मुखं, सर्वत श्रितिमलो के, सर्वमा वृत्य तिष्ठती ते ब्रह्म बधी बाजूती हाथ पगवाड़ो, बधी बाजूती आँख, माथु अने मुखवाड़ो, तथा बधी बाजूती कान वाड़ो शे, तेमकि ते संसार मा बध्धाने व्यापी ने उभो छे सर्वेंद्रिय गुणाभासं, सर्वेंद्रिय विवर्जितं, असक्तं सर्वभिक्चैव, निर्गुणं गुणभोक्त्रिचं ते तमाम इंद्रियोंना विश्योंने जानना रोचे, आम छता इंद्रियोंती रहित छे, ते आसक्ती रहित गुणाती थोवा छता बधाने धारन करना रो अने पोशन करना रोचे, बधा गुणोंनों भोगता छे, अर्थात एक एक करीने बधा गुणोंनों पोतानामा ल अन्तमा बध्धाश गुणों मारामा विलीन थाई शे दूरस्थम चान्तिके चतत ते ब्रह्म बध्धाश जीवधारियों नी अंदर बहार परिपूर्ण छे अने चर अचर रूपे पन एज छे सुक्ष्म होवाती देखातो नथी आविक नेर छे मन इंद्रियों थी पर छे तथा अत्यांत नजीक अने दूरपण एज छे अविभाजी होवा छता पन एचराचर संपूर भूतों मां अलग-अलग होई एम प्रतित थाई शे जानवा योग्य एपरमात मां तमाम प्राणियोंने उत्पन करनारो पालन पोशन करनारो अने अन्तुमां संहार करनारो शे अहीं बाहिय औने आंत्रिक बन्ने भावों प्रति संकेत करें शे जें बाहार जन्म औने भीतर मां जागरूती बाहार पालन औने भीतर योगक्षेम्यों निर्वा बहार शरीदनु परीवर्तन अने अंदर सर्वस्वनों विलै अर्थात प्राणी मात्रनी उत्पतिना काराणों नो लाई अने ए लाई दी साथेज पोताना स्वरूपने प्राप्त थेई जों। आ बध्धा ब्रह्मना लक्षनों छे। जोति शाम पितर जोति तमस परमुच्यते ज्ञानम गेयं ज्ञान गम्यं रिदि सर्वस्य विष्टितं। ते ग्ने ब्रह्म जोतियों मापन जोति छे। अंधकार्ती पर कहवाई छे। ते पूर्ण ग्नान स्वरूप छे। पूर्ण ग्नाता छे। जानवा योग्य छे अने ग्नान द्वारा प्राप्त थनार छे। साक्षातकार्नी साथे मननारी जानकारिनू नाम गिनान छे। आवी जानकारी द्वाराज ब्रह्मनी प्राप्ती संभवीत छे। ते सवना रदैमा रहेलो छे। एनू निवास्थान रदै छे। बीजे सुधिशू तो क्याय माश्य नही। तेती रदैमा ध्यान तथा योग आचरण एना द्वाराज ब्रह्मनी प्राप्ती मुँ विधान छे। इतिक्षेत्रम तथा ज्ञानं गेयं चोक्तं समासतह मद्भक्त एतद्विज्याय मद्भावायो पपध्यते। हे अर्जुई बस आटलोज ख्षेत्र नान तथा जानवा योग्य परमात्माना स्वरूप विशे संक्षेत्मा कहवामा आविल छे। आजानी मारो भक्त मारा साक्षात स्वरूपने प्राप्त करे छे। अत्यार सुधी योगेश्वर्षि कृष्णे जेने क्षेत्र कहू एने प्रक्रूती तथा जेने क्षेत्रक्ड कहू एने हवे पुरुष शब्दती सुचीत करे छे। प्रक्रितिम पुरुषम चैव विध्यनादी उभावपी विकारान्ष गुणान्ष चैव विध्धि प्रक्रिति संभवान। आ प्रक्रूती ने पुरुष बन्ने ने अनादी जान्ष एवा संपूर्ण तमाम विकार तथा त्रिगोर प्रक्रूती मातीज उत्पन थेला जान्ष पुरुष सुख दुखाना भूख त्रित्वे हे तुरुच्चते कारिय अने करण जिनाद्वरा कारिय करवामा आवे छे विवेक वईराग्य वगेरे तथा अशूप कारिय करवामा क्रोध वगेरे करण बने छे कारिय अने करण नी उत्पती मा प्रक्रूती हे दू छे इम कहवामा आवे छे अने आ पुरुष सुख दुखने भोगवामा कारण कहवामा आवे छे प्रश्ण ए थाई छे के तेशू भोगवतों रहे छे के पची एना थी कदिक छुटकारों कर पाम छे जहरे प्रक्रूती अने पुरुष बन्ने अना दी छे तेरे कोई इमना थी छुटे के विरीते ए बिशे भगवान कहे छे पुरुष प्रक्रिति स्थोही भुंते प्रक्रिति जान गुणा कारण उंगुण संगोस्थ्य सद सद्योनी जन्मसुण प्रक्रूती नी वच्चे उभेलो पुरुष प्रक्रूती ती पैदा थेला गुणोंना कार्य रूप पदार्थोने भोगवे छे अन्या गुणोंना संग ने कारणे जीवात्मा सारी के नर्सी योनी मा जन्म ले छे आ कारणे अर्थात प्रकृती ना गुणोना संग समाप्त थता जन्म म्रुत्तियु माथी मुक्ती मले छे हवे भगवान ए पुरुष विशे प्रकाश पाड़े छे के ते केवी लीते कया प्रकारे प्रकृती नी वच्चे उभो छे उपद्रष्टानुमंताच भरता भोकता महिश्वरह परमात्मेतिचाप्युक्तो देहे स्मिन पुरुष परह ते पुरुष उपद्रष्टा रदई देश्व खुबश समीक हाथ पग मन जेतला तमारी नजीक छे ते थी ये वदू नजीक द्रष्टाना रूप मा रहे छे एना प्रकाश मा तमें सारू करो के खराब करो एने कोई प्रयोजन नती एतो साक्षी रूपे बेठो छे साधनानों योग्यक्रम हाथ मा आउता पतिक थोड़ोक उपर उठे छे एनी तरफ आगण वधे छे द्रष्टा पुरुष्टो क्रम बदलाई जाई छे ते अनुमंता अर्थात संबती आपे छे अनुभव आपे छे साधना द्वारा वधू नजीक पहुची ने ते पुरुष्ट भरता बनी ने भरन पोशन करे छे जेमा तमारा योग्यक्षेमनी पन व्यवस्था करी दे छे साधना द्वारा सुक्ष्मों बनी ने ते भोग्ता पन बनी जाई छे भोग्ता रम यग्न तप साम यगन तप जे काई थाए ए बध्धानों ए स्विकार करेशे अने ज्यारे ए बध्धू ग्रहन करिलेशे त्यारे एनी पछीनी अवस्थामा महेश्वरह महान इश्वर्ना रूपमा परिनत थाई छे ते प्रक्रुतीनों स्वामी बनी जाई छे परन्तु ज्याहजी प्रक्रूती जिवीच छे त्या एनों मालिक छे एना थी पन उन्नत अवस्थामा परमात में ती चाप युगतो ज्यारे परमतत्व मां मड़ी जाये छे त्यारे परमात मां कहवाये छे आरीते शरीर मां रहतो होवा छता आपुरुश अर्थात आत्मा परमतत्वच छे सर्वत्वा प्रक्रूती ती पर बने छे फरक इटलोच छे के आरम मा आद्रश्चाना रूप मा हतो क्रमश उत्थान थता थता परमनो स्पर्श पामी ने परमात्माना रूप मा परिनत थाई जाई छे यएवं वेति पुरुषं प्रकृतिंच गुणै सह सर्वता वर्तमानो पी न सभूयो भिजायते आम कुरुषं ने अने गुणो सहित प्रकृतिंच ते मनुष्य साक्षात कार्दी साथे जानी लेशे ए बद्धी रिते कार्यरत रहतो होवा छता फरी जन्म पामतो नथी अर्थात एनू पुनर जन्म थतो नथी आज मुक्ती छे अत्यार सुधी योगेश्वर्षी कृष्णय ब्रह्म अने प्रकृति नी प्रत्यक्ष जानकारी ते मश तेथी मलनारी परमगती अर्थात एना पुनर जन्म माथी मुक्ती नी बाबतमा प्रकाश पाड़्यो हवे भगवान इवा योगु पर भार मुके शे जिनी प्रक्रिया आराधना शे केमके कर्मने कार्यरूप आप्या विना कोई पामतु नथी ध्याने नात्मनि पश्यंति केचिदात्मानमात्मना अन्ये सांखेन योगेन कर्मयोगेन चापरे हे अर्जुन आत्मानम परमात्माने किटला मानसो तो आत्माना पूताना अंतरचीतन ध्यान द्वारा आत्मनी रदैल धेशमा जुए छे किटला सांखे योग द्वारा अर्थात पूतानी शक्ती में समझीने ते कर्ममा प्रवरुत्त बने छे अने बीजा घणा निशकाम कर्मयोग द्वारा अने जुए छे समर्पन साथे नियत कर्ममा प्रवरुत्त थाई छे प्रस्तुच लोकमा मुख्य साधन छे ध्यान आध्यान मा प्रवरुत्त थवा माटे सांख्ययोग अने निशकाम कर्मयोग बे ध्हरा अचे अन्ये त्वेवम जानंतह शृत्वान्ये भ्यवपासते ते पिचाति तरं तेव मृत्यों शृति परायना परन्तु बीजा जिनने साधनानू ग्ञान नथी ते आरिते तत्वने जानता नहोई अन्ये भ्यह बीजा जे तत्वने जाननारा महापुरुषो एम्मी पासेती सांबली ने उपासना करे छे आम श्रबन परायन थहेला लोकोपन नुत्यरूपी संसार सागर बेशक तरी जाई शे आती बिजो कोई मार्ग हाथ न लागे तो सत्सं करवो यावत्सं जायते किंचित सत्वं स्थावर जंगमं क्षेत्र क्षेत्र ग्यसयोगात तद्विधि भरतर्शभू हे अरजू स्थावर अने जंगम जे कोई वस्तु पैदा थाई छे ए बद्धी जे क्षेत्र अने क्षेत्र ग्यना संयोग थी उत्पन थहेली जान प्राप्ती क्यारे थाई छे आ अंगे भर्वान कहे छे समं सर्वेशु हू तेशु तिष्ठंतं परमीश्वरं विनश्यत्स्व विनश्यन्तं यह पश्यति सपश्यति बद्धा नाश्वन प्राणियों मा जे अविनाश्यी परमेश्वरं ने समान पणे स्थित रहेलो जाने छे एज साचो जाननार छे अर्थात ते प्रकृती विशेश रूपे नश्ट थाई त्यारेश ते परमात्मा स्वरुप छे एना थी पहला नहीं आंगे अध्याय आठमा कहूँ छे के भूत भावोत भाव करो विसरगह कर्म संगनी तहां भूतों नो ते भाव जे सारो अत्वा खराव काईपन संरचना करेशे इने मटी जाऊ एज कर्मोनी पराकाश्टा छे ए समय कर्म पूर्ण छे अने एज अहीं पन कहूँ छे के जे चराचर भूतों ने नश्च थता अने परमेश्वर ने एमा समभावती स्थीत जुए छे एज यथार्थ छे साचू जुए छे समंपश्चन्धि सर्वत्र समवस्थितमीश्वरं नहिनस्थ्यात्मनात्मानं ततो याति पराम्गतिम। केमके ते पुरुष सर्वत्र समभावती स्थित परमात्माने समान जेवाच छे एवाच समान जोतो होवा थी पोताना थकी एपोताने नश्च करतो न थी केमके जेवू होई एवू एणे जोयू छे एथी ते परमगतिने प्राप्त करे छे प्राप्ति करनार पुरुषुना लक्षणू भगवान दर्शावे छे। जे पुरुष संपूर्ण कर्मों प्रक्रुति द्वारा कराई छे। अर्थात जया सुधी प्रक्रुति छे। त्या सुधी कर्म ठता जुए छे। तथा आत्माने अकरता तरीके जुए छे। एज साचू जुए छे। यदा भूत प्रिथग्भावं एकस्थ मनुपश्यती तत एवच विस्तारं ब्रम्ह संपध्यते तदा जे समय मनुश्य भूतो ना भिन्न भिन्न भावो मा एक परमात्माने एक सर्खीरिते स्थित जुए छे अनि ए परमात्मा माथीज बधा भूतो नो विस्तार थैलो छे एम जुए छे ए समय ए ब्रम्हने पामे छे जे क्षणे आ अवस्था आविगई एज क्षणे ब्रह्मने प्राप्त करिले छे आ लक्षण पन स्थीत प्रग्न महापुरुष्णूं छे अनादित्वान निर्गुनत्वात परमात्मायमं व्ययह शरीरस्थोपि काउंतेय नकरोति नलिप्यते हे काउंते अनादि होवा थी अने गुणातित होवा थी आ अविनाशी परमात्मा शरीर मां स्थित रहवा छतापन कशूं करतो नथी अने कशाथी लेपातो नथी एक केविरीते एविशे भगवान कहेचे यथा सर्वगतम सौक्ष्म्याद आकाशं नूपलिप्यते सर्वत्रा अवस्थितो देहे तथा अत्मा नूपलिप्यते जिम सर्वत्र व्यापेलू आकाश सुक्ष्म हुवाने कारणे कशाथी लेपातो नथी तेम देहेने विशे सर्वत्र व्यापी में रहेलू आत्मा गुणातीत हुवाने कारणे देहेना गुणों थी लेपातो नथी आगल भगवान कहेचे यथा प्रकाशयत येक, कृच्नम लोकमिमं रविह, क्षेत्रम क्षेत्री तथा कृच्नम, प्रकाशयति भारत अर्जुन, एकच सुर्य जें संपूर्ण ब्रह्माण ने प्रकाशित करेशे, तेम एकच आत्मा संपूर्ण क्षेत्र ने प्रकाशित करेशे, अन्तुमा भगवान निर्णे आपेशे क्षेत्रक्षेत्रग्ययो रेवं, अन्तरं ग्यान चक्षुषा, भूत प्रकृति मोक्षण्च, ये विदुर्यांति ते परं आम क्षेत्र ने क्षेत्रग्यना भेदने, तथा अविकार सहीत प्रकृति माथी छूटवाना उपाईने, जे ग्नान रुपी नेत्र द्वारा जोहिले छे, ते महात्मा परम ब्रह्म परमात्माने प्राप्त थाई छे, अर्थात, क्षेत्रक्षेत्रग्यना ने देखवा आँख गिनान छे अने गिनान ज़ साक्षात कार्णों परियाय छे निश्कर्ष गीताना आरंभ मा धर्मक्षेत्र ने कुरुक्षेत्र ना नामनों उल्लेक तो थयो परन्तु तेक्षेत्र वास्तों मा क्या अवेलू छे एस थड़ बतावानू बाकी हातू जे अंगे स्वयम शास्त कारे आ ध्यायमा स्पश्चता करी के हे कुण ते आश्रीरज एक क्षेत्र छे जे इने जाने छे ते क्षेत्रग नचे तेमा फसायलों नती परन्तु निरलेबच छे एनो संचालक छे हे अर्जुन तमाम क्षेत्रों मां हुँ पण क्षेत्रग नशुँ भगवाने बीजा महापुरुष ताथे पोतानी तुल्ना करी आतिस पष्ट थाई छे के श्रिकृष्ण पण एक योगी हता केमके जे जाने छे ते क्षेत्रग नशे एवु महापुरुष वे कहुँ छे हुँ पण क्षेत्रग नशुँ अर्थाथ अन्य महापुरुष नी जेम हुँ पण छुँ एमने क्षेत्र जेवूं छे जे विकारों वाड़ों छे शेक्त्रग्न जे प्रभाव वाड़ों छे एना पर प्रकाश पाड़ों हुझ आम कऊशु एम न थी महर्शियोय पन आज कहूं छे वेदना चंदों माँ पन एने विबाजित करीने दर्शावायों छे ब्रह्मसुत्रमा पन आज वाड कही छे शरीर जेक्षेत्र छे शुँ जेत्लू दिखाये छे एटलूट छे शरीर होआ पाचल चेमनों खुब मोटों हाज छे ए गणावता दर्शावियों के आठ प्रकार नी अश्चता मूल प्रकृती अब्यक्त प्रकृती दस इंद्रियों औने मन इंद्रियों न पाँच विशय आशा तुरुष्णा औने वास्ना आ प्रकार न विकारों नू सामूहिक मिश्रण एज शरीर छे जा सुधी ए रहे शे त्या सुधी शरीर कोई ने कोई रूप मा रहे शे आज क्षेत्र छे एमा वावेल सारा खोटा बीज रूप सल्सकारों फलीत थाई छे जे एनो पार पामे छे तेक्षेत्रग्न छे क्षेत्रग्नना स्वरूप दर्शावता एमने इश्वरी गुण धर्मों पर प्रकाश पाडच चे अने कयों कि क्षेत्रग्न आक्षेत्रणो प्रकाशक छे एमने दर्शावियों कि साधन्ना पूर्तिकार्मा परम्तत्व पर्मात्मानू प्रत्यक्ष दर्शनज ग्नान छे ग्नान नो अर्थ छे साक्षातकार ए सिवाईनू बाकीनू बधू अग्नान छे जानवा योग्य वस्तू परातपर भ्रम्म छे ते न सच छे के न असच छे अब अन्ने थी पर छे एम ये जानवा माटे लोको बहार मूर्ती राखीने नहीं पन रदैमा ध्यान धरेशे घडालोको सांख्य माध्यम थे ध्यान करेशे सेश निशकाम कर्मयोग समर्पणनी साथे इनी प्राप्ती माटे ए निर्धारित कर्म आराधनानों आचरण करेशे जे इनी विधी जानतों न थी एपन तत्व स्थित महापुरुष्णों उब्देश सांबली ने आचरण करेशे ते पण परम कल्यानने प्राप्त करे छे इटले कि काई न समझाए तो इने जाननार महापुरुष्णों सत्संग आवश्यक छे स्थीत प्रग्न महापुरुष्णा लक्षन बतावता योगेश्वर्षी कृष्णे कहूं कि जेम आकाश सर्वत्र समान रहीने पर निरलेब छे जेम सुरिय सर्वत्र प्रकाश करतो होवा छता निरलेब छे बराबर एज प्रकारे स्थीत प्रग्न पुरुष्ण सर्वत्र सम इश्वर्रे जेवोश्षे तेवोज जोवानी क्षमतावाडो पुरुष्ण क्षेत्र थी अत्वा प्रक्रुती थी सर्वता निर्लेच छे अंतमा एम्ण निर्णे आपयो कि क्षेत्र ने क्षेत्र ग्णनी जानकारी ग्णान रुपी नेत्र थीच चक्षक्य छे आगण बतालू तें ग्णान ए पर्मात्माना प्रत्यक्ष दर्शन नी साथे मलनारी जानकारी छे शास्त्रों खोब गोखी गोखी इनुँ पाठ करवो ए ग्णान नथी परन्तु तेनु अध्ययन तथा महापुरुषो पासेती ते कर्म समझी ते कर्म उपर चालीने मन सहीत इंद्रियोनो निग्रह अने ते निग्रहना पण विलैकालमा परम्तत्वने जोवानी साथे जे अनुभोदी थाई छे ए अनुभोदीनु नाम ग्णान छे क्रिया चरूरी छे आ अध्याय मा मुख्यत्वे क्षेत्रग्णू सविस्तार वर्णन करिऊ छे वस्तूत ख्षेत्रणू स्वरूप व्यापक छे शरीर कहवूतो सरल छे पर शरीरनों संबंद क्या सुदी छे तो समग्र ब्रम्मान्ड मून प्रकृतीनों विस्तार छे एना थी तमारू जीवन उश्मा भर्यू छे एना विना तमे जीवीजन शको आभूमंडन विश्व जगत देश प्रदेश अने तमारू आ देखातु शरीर एक प्रकृतीनों एक टुकुडो पन न थी आ प्रकारे क्षेत्रनुज आ ध्यायमा विस्तार्थी वर्णन करिऊ छे ते थी ओम तच्सरिती श्रीमद भगवद गीता सूपनिशत्सू ब्रह्म विद्याया योग शास्त्रे शिकृष्णार जुन समवादे क्षेत्रक्षेत्रग्न विभाग योग नाम त्रयोद अशोद्ग्यायह आरिते श्रीमद भगवद गीता रूपी उपनिशत्स अने ब्रह्म विद्या तथा योग शास्त्र रूप शिकृष्णार अर्जुन समवादमा क्षेत्रक्षेत्रक्षेत्रग्न विभाग योग नाम तेर्मो अध्याय पूरो थाई छे इती श्रीवत परमहांस परमानंद स्यशिष्य स्वामी अडगडानंद कृते श्रीमद भगवद गीतायाह यथार्थ गीता भाश्ये ख्षेत्र शेत्रग्न विभाग योग नाम त्रयोद शोध्याय अरिते श्रीमत परभाउस परमानजीना शिश्य स्वामी अडगडानंद कृत श्रीमत भगवाद गीताना भाष्य यथार्थ गीतामा ख्षेत्र ख्षेत्रग्न विभाग योग नामनो तेर्मो अध्याय पू यूम तचसत